नमस्कार, हमारे चैनल Hindi Hai Hum में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा पाठ है hamid khan. इसके लेखक है एस के पोटेकाट, अर्थात शंकरन कुट्टी पोटेकाट इनका पूरा नाम है। इनका जन्म 1913 ईस्वी में केरल में हुआ। ये मलयालम के प्रसिद्ध कथाकार थे। केरल की मुख्य भाषा मलयालम ही है। तो एस के पोटेकाट की कहानियों में किसानों और मजदूरों के दर्द का सजीव चित्रण मिलता है। तो जाति और धर्म से ऊपर उठकर मानवता और भाईचारे का संदेश भी मिलता है। इनकी कहानियों का विश्व की अनेक भाषाओं में अनुवाद हुआ है। इन्हें साहित्य अकादमी तथा ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में इनका निधन हो गया। प्रस्तुत पाठ hamid khan में लेखक ने अपने तक्षशिला यात्रा के दौरान hamid khan से हुई मुलाकात का वर्णन किया है। hamid khan जो कि एक मुसलमान है, उसके साथ हुई अपनी बातचीत के जरिए लेखक ने हिंदू और मुसलमान दोनों के दिलों में जो प्यार और एकता की भावना होती है उसे अभिव्यक्त किया है। तो चलिए पाठ शुरू करते हैं। एक दिन जब लेखक समाचार पत्र में तक्षशिला में आगजनी की खबर पढ़ते हैं तो उन्हें hamid khan की याद आती है और वो भगवान से प्रार्थना करते हैं कि हे भगवान, मेरे hamid khan की दुकान को इस आगजनी से बचा लेना। तक्षशिला प्राचीन भारत में शिक्षा का प्रमुख केंद्र था, जो कि अब पाकिस्तान में है। जब उन्नीस सौ सैंतालीस में देश का बंटवारा हुआ तो तक्षशिला पाकिस्तान के हिस्से में गया। सांप्रदायिक दंगों के कारण तक्षशिला में आगजनी होती है, अर्थात धार्मिक झगड़े के कारण दंगाई जगह-जगह गाड़ियों, दुकानों और सामानों में आग लगा देते हैं। तो इस खबर को पढ़कर लेखक चिंतित होते हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं, हे भगवान, hamid khan की दुकान को बचा लेना। क्योंकि कड़कड़ाती धूप में लेखक का जब भूख और प्यास से बुरा हाल था, तब hamid khan की दुकान में ही उन्हें छाया और बड़े ही आदर के साथ खाना मिला था। तो लेखक को hamid khan की मेहमान नवाजी तथा उसका प्रेम याद आता है। इस घटना के दो साल पहले ही लेखक जब तक्षशिला में पौराणिक खंडहर को देखने गए थे, पौराणिक अर्थात पुराणों से संबंधित यानी जिनका वर्णन पुराणों में मिलता है। तक्षशिला विश्वविद्यालय जो कभी पूरे विश्व में शिक्षा का प्रमुख केंद्र हुआ करता था, आज खंडहर बन चुका है। उसे ही देखने और घूमने के लिए लेखक तक्षशिला जाते हैं। वहां रेलवे स्टेशन पर उतरने के बाद लेखक एक गांव की ओर चल पड़ते हैं, परंतु कड़कड़ाती धूप में भूख और प्यास से उनका बुरा हाल हो जाता है और कहीं कोई होटल नजर नहीं आता है। उस जगह का वर्णन करते हुए लेखक लिखते हैं कि जहां नजर पड़ती वहां धुआं, मच्छर और गंदी गलियां ही दिखती थी और कहीं-कहीं तो सड़े हुए चमड़े की बदबू भी आ रही थी। तभी एक दुकान पर उनकी नज़र पड़ती है जहां एक पठान चपातियां बना रहा था और लेखक मुस्कुराते हुए दुकान में घुस गए।
पठान उन्हें घूर घूर कर देखने लगा, क्योंकि लेखक को देखने से ही उसे ये तो पता चल गया कि वो यहाँ के रहने वाले नहीं हैं और हिंदू है, और वहाँ तक्षशिला में हिंदू और मुसलमानों में भाईचारा का नामो निशान नहीं था, दोनों ही एक दूसरे को विरोधी मानते थे। इसलिए लेखक जब पठान की तरफ देखकर मुस्कुराए तब भी वह उन्हें घूरे जा रहा था। लेखक ने पूछा, खाने को कुछ मिलेगा? तो पठान ने एक बेंच की तरफ इशारा करते हुए कहा कि बैठ जाइए, चपाती और सालन है। सालन मसालेदार सब्जी होती है। तो सालन अभी पक रहा था, इसलिए दोनों के बीच बातों का सिलसिला शुरू होता है और लेखक के पूछने पर पठान अपना नाम हामिद खां बताता है। फिर हामिद खां लेखक से पूछता है, भाईजान आप कहाँ के रहने वाले हो? तो उन्होंने जवाब दिया कि मालाबार के। हामिद खां पूछता है कि यह तो हिंदुस्तान में है ना, क्या आप हिंदू हैं? तो लेखक बड़ी ही समझदारी से जवाब देते हैं कि हाँ, एक हिंदू घर में जन्म लिया है, मतलब हिंदू ही हूँ। तो हामिद खां को हैरानी हुई और एक फीकी मुस्कुराहट के साथ पूछा कि क्या आप मुसलमानी होटल में खाना खाएंगे? अर्थात हैरानी के साथ पूछता है कि क्या आप हिंदू हैं तो मुसलमान के यहाँ खाना खाएंगे? तो लेखक ने कहा, क्यों नहीं, हमारे यहाँ तो बढ़िया चाय पीनी हो या बढ़िया पुलाव खाना हो तो लोग बेझिझक मुसलमानी होटल में ही जाया करते हैं। और बड़े ही गर्व के साथ लेखक उसे बताते हैं कि हमारे यहाँ यानी हिंदुस्तान में हिंदू मुसलमान में कोई फ़र्क नहीं है, हम सब मिलजुल कर रहते हैं। भारत में मुसलमानों द्वारा कोडंगलूर में जिस पहली मस्जिद का निर्माण किया गया था, मैं उसी राज्य से हूँ। यह सब सुनकर हामिद खां आश्चर्यचकित हो जाता है और कहता है कि काश मैं आपके मुल्क में आकर यह सब अपनी आंखों से देख पाता। तो लेखक हामिद से कहते हैं कि क्यों, आपको मेरी बातों पे विश्वास नहीं हो रहा? तो हामिद खां कहता है कि आपकी बात पर तो विश्वास हो गया, परंतु इस बात पर विश्वास नहीं हो रहा कि आप हिंदू हैं, क्योंकि यहाँ का कोई भी हिंदू आपकी तरह इतने फख्र के साथ किसी मुसलमान से इस तरह की बात नहीं कर सकता। अगर हिंदू और मुसलमान ईमान से आपस में मोहब्बत करते तो कितना अच्छा होता। उसकी बातों से यह साफ स्पष्ट हो रहा था कि चाहे हिंदू हो या मुसलमान, सब एकता और प्रेम के साथ एक दूसरे के साथ रहना चाहते हैं। कोई भी नहीं चाहता कि दंगे फसाद हो, लेकिन कुछ एक लोग ही है जो अपने राजनीतिक स्वार्थ के लिए धर्म के नाम पर एक दूसरे के प्रति नफरत पैदा करते हैं और दंगे फसाद करवाते हैं। तब तक सालन भी बनकर तैयार हो जाता है और हामिद एक अब्दुल नाम के लड़के को आवाज़ देकर बुलाता है, जो लेखक के लिए थाली में चावल लेकर आता है और साफ पानी पीने के लिए रख देता है। फिर हामिद खां थाली में रोटी और सालन परोस देता है और लेखक बड़े ही चाव से भर पेट खाना खाता है। खाना खाने के बाद जब लेखक हामिद खां को खाने का पैसा देता है तो हामिद बड़ी विनम्रता के साथ उनका हाथ पकड़कर पैसा लेने से मना कर देते हैं और कहते हैं कि आप मेरे मेहमान हैं, मैं आपसे पैसे नहीं लूँगा। उस कुछ ही समय की बातचीत में एक हिंदू और मुसलमान में इतना अपनापन हो गया था। पर लेखक जब हामिद को अपनी मोहब्बत की कसम देकर पैसा देने की कोशिश करते हैं तो हामिद उन्हें कहते हैं कि भाईजान, आप जब भारत पहुँचे तो किसी मुसलमानी होटल में जाकर इस पैसे से पुलाव खाइएगा और अपने इस तक्षशिला के भाई हामिद खां को याद कीजिएगा। वहाँ से लेखक तक्षशिला के खंडहरों की तरफ चला गया। उसके बाद फिर कभी हामिद खां से उनकी मुलाकात नहीं हुई, परंतु उनके साथ बिताए कुछ ही क्षण लेखक के लिए यादगार बन गया, क्योंकि उसने एक ग्राहक की तरह नहीं बल्कि एक मेहमान की तरह उन्हें खाना खिलाया और जाति धर्म से ऊपर उठकर मानवता और अपनेपन का एहसास दिलाया। और उसी अपनेपन के चलते जब सांप्रदायिक दंगों की खबर पढ़ते हैं लेखक तो चिंतित हो जाते हैं और हामिद के लिए भगवान से प्रार्थना करते हैं कि हे भगवान, आप उसे और उसकी दुकान को बचाना। उम्मीद करती हूँ आप लोग इस पाठ को अच्छे से समझ गए होंगे। तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कुछ भी पूछना हो या बताना हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। और हाँ, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।